RLD के 12 लोकसभा सीटों के दावे से जयंत अखिलेश में बनेगा 36 का आंकड़ा। निकाय चुनाव में सीटों को लेकर पैदा हुए मतभेद। सपा के साथ गठबंधन का RLD को हुआ फायदा। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। देश में अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश की सियासत में गर्माहट आ गई है। उत्तर प्रदेश चूंकि देश का सबसे बड़ा राज्य है और सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में ही हैं, इसीलिए सभी दलों के एजेंडे में उत्तर प्रदेश सबसे ऊपर रहता है। लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटे akhilesh yadav की टेंशन बढ़ रही है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में उनकी सहयोगी रही राष्ट्रीय लोकदल 12 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवार का दावा ठोक रही है। जानकारों की माने तो RLD का यह दावा अखिलेश पर भारी पड़ सकता है। हालांकि अखिलेश को इस बात का एहसास है कि RLD क्यों इस तरह की डिमांड कर रही है और इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, लेकिन क्या akhilesh yadav 12 लोकसभा सीटों पर समझौता करेंगे, यह बड़ा सवाल है। उधर RLD का दावा है कि उसने उन्हीं सीटों पर अपनी तैयारी शुरू की है जहां उसकी पार्टी का अच्छा खासा जनाधार है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश RLD का गढ़ है और जिन 12 सीटों पर वह चुनाव लड़ना चाहती है उनमें कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, अमरोहा, मेरठ, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, फतेहपुर सीकरी, मथुरा और बागपत शामिल है। दरअसल सपा और RLD के बीच संबंध हाल ही में तनावपूर्ण हो गए हैं, खासकर शहरी स्थानीय निकाय चुनाव पर असहमति के बाद से ही। RLD प्रमुख jayant chaudhary 23 जून को पटना में आयोजित विपक्ष एकता बैठक में शामिल नहीं हुए और उन्होंने अंतिम समय में इसकी घोषणा की। RLD का इस साल अप्रैल में क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा समाप्त हो गया था, क्योंकि वह 2022 के विधानसभा चुनाव और 2019 के लोकसभा चुनाव में कम से कम 6% वोट पाने में विफल रही। ये दोनों चुनाव RLD ने samajwadi party के साथ गठबंधन में लड़े। RLD ने पिछले साल के विधानसभा चुनाव में कुल 403 सीटों में से 33 पर चुनाव लड़ा था और 2.85% वोट शेयर के साथ 8 सीटें जीतने में कामयाब रही थी। पिछले साल दिसंबर में खतौली विधानसभा सीट पर उपचुनाव जीतने के बाद इसकी संख्या फिलहाल 9 है। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में RLD ने 3 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 1.69% वोट शेयर के साथ एक भी सीट नहीं जीत सकी थी। RLD के प्रदेश अध्यक्ष रामशीष राय ने एक मीडिया हाउस को बताया कि हम लोकसभा चुनाव में 12 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। हम इस पर सपा के वरिष्ठ नेतृत्व से चर्चा करेंगे। यह हमारा लक्ष्य है ताकि हम क्षेत्रीय पार्टी का वापस पा सके। RLD ने 2022 के चुनाव जीतने के लिए कई सीटों का बलिदान किया था ताकि उत्तर प्रदेश में बदलाव लाया जा सके और गठबंधन जारी रखा जा सके, लेकिन अब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का मानना है कि हमें 12 सीटों को ध्यान में रखकर ही आगे बढ़ना है। हालांकि RLD के इस दावे पर वरिष्ठ सपा नेता का कहना है कि RLD की अपनी शिकायतें हो सकती हैं, लेकिन उसे अभी भी अपनी उपयोगिता साबित करनी होगी। RLD ने 2022 में 33 सीटों पर चुनाव लड़ा और 8 सीटें जीती। उनका एकमात्र समर्थन आधार जाट वोट बैंक है। हमारे साथ गठबंधन करने से उन्हें फायदा हुआ क्योंकि तब मुसलमानों ने पार्टी का समर्थन किया था। उन्हें यह भी देखना चाहिए कि सपा ने उन्हें उनका हक दिलाने का काम किया है। RLD पश्चिम की जिन 12 जाट बाहुल्य सीटों की डिमांड कर रही है वह अच्छी पकड़ होने का दावा कर रही है। पिछले लोकसभा चुनाव के परिणाम पर नजर डालें तो 2004 में रालोद के पिता अजीत सिंह ने कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ा, लेकिन 3 ही सांसद जीत पाए। वहीं 2009 के लोकसभा चुनाव में रालोद ने बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ा और उसके 6 सीटों पर जीत हासिल हुई थी। इसके बाद 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में मोदी लहर के आगे RLD अपना खाता भी नहीं खोल पाई और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीत सिंह को भी हार का मुंह देखना पड़ा था। Bureau report, Trigger Newz.